हाँ तो जी, जय हिंद, राम राम सबको। क्या हाल है सबके? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे, मौज में होंगे और इंजॉय कर रहे होंगे बहुत बढ़िया तरीके से। तो भाई आज मैच ख़त्म हुआ श्रीलंका वर्सेस इंग्लैंड का। England are the defending champions of this cricket world cup. मतलब भाई वो डिफेंडिंग चैंपियंस है, बट वो खेल तो नीदरलैंड से भी बुरा रही है भाई। मतलब 156 का टारगेट, 156 पे पूरी की पूरी टीम आउट हो गई। Jos Buttler, Ben Stokes, Moeen Ali जैसे बैट्समैन हैं इनकी टीम में और ये 156 पे ऑल आउट हो गई। मतलब समझ में नहीं आ रहा, 45 पे ज़ीरो आउट थे इनके और 110 120 रन पे ये ऑल आउट खा गए भाई। ये डिफेंडिंग चैंपियंस तो कहीं से लग ही नहीं रहे इनको, है ना। जेसन रॉय की बद्दुआ लगी है। इन्होंने जो लास्ट मोमेंट पे जेसन रॉय को ड्रॉप किया था ना, वो बद्दुआ लग रही है। और अब इनके पास सारे डू और डाई मैच है। अब बहुत बढ़िया एक मौका है इंडिया के पास, बहुत बढ़िया मौका है अपने पिछले साल का बदला लेने का, सेमीफाइनल का। उन्होंने हमें हरा के बाहर किया था, अब इंडिया उनको संडे वाले मैच में हराए और उनको सबसे पहले टीम बनाए जो बाहर हो, जिनको बाहर करे। वो बोलते ना, life is a full of circle. Life एक ना एक बार है ना आपको फुल सर्कल में वहाँ ला के खड़ा कर ही देती है जहाँ से आपने शुरू किया था। सो इंग्लैंड के साथ भी यही होना चाहिए। जैसा इंग्लैंड ने हमें पिछले साल के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सेमीफाइनल में हमारा था, इस बार इंडिया को उसको मार के बाहर निकालना चाहिए। जैसे कि उन्होंने हमें नॉकआउट किया था, सेम वैसे इंडिया भी उसको नॉकआउट करे, मज़ा आ जाएगा। सबसे पहले टीम बनेगी, अंग्रेज बाहर चले जाएंगे। ये गेम बना गेम बना के खुद ही भूल गए। इनका पेटेंट था बेसबॉल खेलेंगे, मतलब हर बॉल में मारेंगे, रुकना नहीं है। बट असली बेसबॉल तो साउथ अफ्रीका खेल रहे हैं, ये पता नहीं कौन सी नमीबिया वाले क्रिकेट खेल रहे हैं। नमीबिया की टीम भी इनसे बढ़िया खेल रही है, लगातार तीन चार लगातार तीन चार मैच हारी है ये, और अब सबसे नीचे पॉइंट्स टेबल में। समझ में नहीं आ रहा चल क्या रहा है इनके बीच में, क्या चल रहा है क्या नहीं हो रहा। एक इतनी अच्छी टीम होने के बाद भी इनके पास में पता नहीं किस चीज़ का एक्सपीरियंस लैक कर रहे हैं ये लोग। इतनी एक्सपीरियंस टीम है, मोइन अली जैसे, बेन स्टोक्स जैसे, जैसे बटलर जैसे प्लेयर्स हैं, लिविंगस्टन है, हार्ड हिटर लिविंगस्टन, भाई पता नहीं फिर भी किस चीज़ में। और बॉलिंग में इनके पास आदिल रशीद है और भी बहुत बढ़िया बढ़िया बॉलर है, मार्क वुड है, फिर भी ये लोग इतना कैसे हग रहे हैं पता नहीं, क्या समझ में नहीं आ रहा क्या चल रहा है इनका क्या नहीं चल रहा है। बट ये नासिर हुसैन है ना, नासिर हुसैन, इसको खिलाना था ना, वर्ल्ड कप का फाइनल खेलना था नासिर हुसैन को। ये viratkohli के पुल शॉट में बता रहा था कि कैसे उसका पुल शॉट अच्छा है, कैसे उसकी कवर ड्राइव अच्छी है। ये नासिर हुसैन के मुंह पे तमाचा पड़ा है जो इनकी टीम इतना हग रही है ना, बहुत गंदा। मतलब चौक बोलते हैं, चौक प्रो मैक्स अल्ट्रा क्यू एच डी सब चल रहा है इनका, इतना गंदा चोक कर रहे हैं। चोकर्स हम बोलते थे साउथ अफ्रीका को, बट इस बार चोक इंग्लैंड की टीम कर रही है। सो, इंडिया के पास बहुत ज़्यादा ब्राइट चांस है, बहुत ज़्यादा बढ़िया चांस है कि इंग्लैंड को पहली ऐसी टीम बनाए जो कि वर्ल्ड कप से बाहर हो जाए। सो, बहुत मज़ा आने वाला है ये मैचेस देखने में, आने वाले संडे में जो मैच होने वाला है इंडिया का देखने में, लखनऊ के अंदर जो मैच होगा देखने वाला होगा। लखनऊ से याद आया, अभी अभी आज सुबह ही न्यूज़ आई है कि भाई Hardik Pandya will be miss three matches, मतलब तीन मैच वो मिस करेंगे। कल मैंने आपको बताया था कि वो शायद से दो मैच मिस करेंगे, बट आज न्यूज़ आई है कि वो पूरे के पूरे तीन मैच मिस करने वाले हैं, आगे के जितने मैच होने वाले हैं। सो इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका और श्रीलंका वाला मैच ये मिस करने वाला है हार्दिक पांड्या। और खबर ये आई है कि लखनऊ की पिच वही पुरानी जो आईपीएल के अंदर थी वैसी होने वाली है। सो मेरे ख्याल से तो अश्विन खेल जाएगा, अगर वैसी स्पिनिंग ट्रैक हुआ और सब कुछ हुआ तो भाई स्पिनिंग ट्रैक हुआ तो अश्विन खेलेगा, बाकी सारी चीज़ टीम सेम रहने वाली है। अश्विन खेल जाएगा किसी की जगह, शायद शमी शमी को ड्रॉप करेंगे वो, या फिर यार शमी ने पाँच विकेट लिए, बट मेरे ख्याल से शायद शमी को तो ड्रॉप बनता नहीं है क्योंकि पाँच विकेट निकाली है बंदे ने। बट ब्राइट चांस ये है कि अश्विन खेल जाए इस मैच को, क्योंकि स्पिनिंग ट्रैक होने वाला है, बॉल फंस के आएगी, रुक के आएगी, टर्न होगी। सो देखते हैं वहाँ पे क्या सीन क्या बैठता है। और भाई हमारी टीम कल लखनऊ पहुँच चुकी है, कल लैंड कर चुकी है, परसों उनका ऑफ डे था, उन्होंने धर्मशाला विजिट किया और viratkohli भी टेंपल वगैरह में गए थे धर्मशाला में। आज काफ़ी फोटोएं बाहर आई है उनकी भी कि टेंपल वगैरह में घूम रहे हैं। भाई देख लो, जब जब अपना लौंडा मंदिर जा रहा है तब तब वो फाड़ रहा है भाई। अब मेरे को लग रहा है इंग्लैंड वालों की फाड़ने वाला है ये, अंग्रेज़ों से दो गुना नहीं चार गुना लगान वसूल करेगा अब ये। चार गुना लगान वसूल करने के बाद और अंग्रेज़ों को बोलेगा तुम तुम निकलो, तुम्हारा काम हो गया इस साल के लिए। बाउंड्री काउंट पे तुम वर्ल्ड चैंपियन बन गए, बट तुम on the paper world champion नहीं थे, 2019 में भी नहीं थे, 2023 में भी नहीं हो। वो तो बस रूल के मुताबिक तुम बन गए वर्ल्ड चैंपियन, वरना 2019 में तो डेफिनेटली न्यूजीलैंड डिजर्व करता था वर्ल्ड चैंपियंस बनना। बट इस बार नहीं, इस बार इंडिया वाले इनको लगाओ, नीचे लगाओ इनको, तोड़ो इनको ढंग से, इतना कॉन्फिडेंस तोड़ दो इनका कि ये देखने ना पाए। सो इनको बाहर करो। और हार्दिक पांड्या की इंजरी से रिलेटेड ये कि उनको लेवल वन का लिगमेंट फ्रैक्चर है, एल वन लिगमेंट फ्रैक्चर जिसको बोलते हैं एंकल में, सो वो हुआ है। सो तीन मैच वो मिस करने वाले हैं, नेक्स्ट थ्री मैचेस। और नेक्स्ट दो तीन मैचेस काफ़ी इंपॉर्टेंट है साउथ अफ्रीका के साथ भी, और इंग्लैंड वाला मैच भी इंपॉर्टेंट है। इसको हल्के में तो बिल्कुल नहीं लेंगे क्योंकि घायल शेर, घायल शेर खतरनाक होता है, बट हमारे लौंडे शिकारी हैं, शिकार करना जानते हैं, कैसे पकड़ना है गले से, इनको अच्छे से पता है और ये अपना काम अच्छे से जानते हैं, ये अपने आप कर लेंगे कैसे करना है। बाकी और तो कुछ अभी खबर आई नहीं है, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और राम राम जय हिंद सबको। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।